मांचाओ सूप बनाने के लिए आप चाहें तो रिफाइन भी ले सकते हैं गिसा हुआ अध्रक और लहसुन इसे हम एक मिनिट के लिए सौटे करेंगे हमें इसे ब्राउन होने तक पकाना है अब हम डालेंगे प्याज यह स्प्रिंग आनियन वाला प्याज है इसको मैंने छोटे-छोटा काट लिया है इसे भ बहुत ही बारी काट लिया है इसे हम हाई फ्लेम पे बस एक मिनिट के लिए चलाएंगे इसे हमें बहुत जादा नहीं पकाना है क्योंकि हमारी सबजिया क्रंची रहनी चाहिए यह देखिए इसमें कितने अच्छे कलर से अब इसमें डालेंगे पानी यहां पर तक्रीबन म भी ज़रुत पर सकती है हमें बाद में अब हम इसे चलाएंगे अब हम इसमें डालेंगे नमक काली मिर्च पाउडर और थोड़ा सा कॉन स्टाच लिया है मैंने इसमें मिला है सोया सॉस टेमेटो केचप और अब इसमें थोड़ा सा पानी डालके इसका एक घुल बना अब इसको अपने सूप में डाल देंगे यह हमारे सूप को बॉड़ी देगा थिकनेस देगा इसको डालते ही सूप थिक होने लगेगा इसे हम उबाल के 2 मिनिट तक पकाएंगे अब हम डालेंगे सिर्का हलकी से चीनी बिल्कुल ऑप्शनल है अगर आप सूप को इससे में और पतला करना चाहते हैं तो आप थोड़ा पानी मिला सकते हैं देखिए इसके कंसिस्टेंसी कितनी बढ़िया हो गई है अब हम इसमें डाल रहे है स्प्रिंग अनियन मैंने बिल्कुल बंद कर दिया है इसमें फ्लेम को इसे मिक्स करके अब हम सर्फ करेंगे सूप हमारा बिल्कुल बंद के तयार है तो हम इसे सव करते हैं इसमें ठोड़े से स्प्रिंग अनियन डालेंगे उपर से और इसके साथ में मैं दे रही हूँ फ्राइड नूडल्स इसके साथ में फ्राइड नूडल्स क्रिस्पी बहुत ही अच्छे लगते हैं वही देखिए हमारा आप इस सूप को बनाएए, पीजी और अपने एक्सपिरेंस हमाई साथ में जरूँ शेयर कीजिए and thanks a lot for watching, bye bye So guys, इसी के साथ में हमारी सूप सेरीज कतम होती है लेकिन आपको और भी आगे अलग अलग तरह के सूप मिलते रहेंगे तो आपस टेटी उन रहे हमारे चाल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो पीज लाइक का बटन जरूर दबाएए Bye for now, we'll back with some new recipes, टड़ा